सब्सक्राइब करें Patel Farming चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली नई नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम Powertech के यूरो 55 का review करेंगे। तो फ्रंट में हमें इसमें स्टाइलिश बम्पर मिल जाता है। इसी में नीचे दो पत्ती दी जाती है जिसमें हम नंबर प्लेट लगा सकते हैं। नीचे हमें एक हीच मिल जाता है, जाली के ऊपर क्रोम फिनिश के साथ स्कॉट का लोगो दिया जाता है। यहाँ पर हमें बोनट के अंदर ही दो हेडलाइट मिल जाते हैं जो कि रात के समय बहुत उपयोगी रहेंगे। साथ ही हमें यहाँ पर मेन हेडलाइट मिल जाते हैं। इसमें हमें हैवी ड्यूटी एक्सल मिल जाता है जो कि एडजस्टेबल एक्सल है। इसे अगर दूर से देखा जाए तो यह दिखने में काफ़ी मोटा लगता है। साइड में हमें यूरो 55 लिखा हुआ मिल जाता है। इसी के ऊपर Powertech लिखा हुआ है, नीचे डीजल सेवर प्लस भी लिखा हुआ मिल जाता है। यहाँ पर यूरो 55 लिखा हुआ है, उसी के नीचे supermax लिखा हुआ है। इसमें हमें चार सिलेंडर का इंजन मिलता है। माइको बॉस कंपनी का इनलाइन पंप दिया जाता है। छत्तीस सौ अस्सी सीसी का इसका इंजन है। इसमें हमें अठारह सौ पचास इंजन रेटेड आरपीएम मिल जाता है। नीचे हमें एक डीजल फिल्टर मिल जाता है। यहाँ पर वाटर सेपरेटर दिया जाता है। बाहर की साइड में हमें बैटरी बॉक्स मिल जाता है। यहाँ पर फ्यूल टैंक दिया जाता है। साइड में एक मिरर मिल जाता है। इसमें हमें स्टाइलिश मडघाट के साथ में पार्किंग लाइट व इंडिकेटर मिल जाते हैं। इसके मडघाट Powertech के बाकी ट्रैक्टरों से कुछ अलग है। इसमें स्टाइलिश सीट भी मिल जाती है हमें। इसमें हमें लगभग फ्लैट प्लेटफॉर्म दिया जाता है कंपनी के द्वारा। अगर इसके दूसरी साइड से बात की जाए तो यहाँ पर भी यूरो 55 लिखा हुआ है, ऊपर Powertech और नीचे डीजल सेवर प्लस लिखा हुआ है। यहाँ पर यूरो 55 और नीचे supermax लिखा हुआ मिल जाता है। यहाँ हमें हाइड्रोलिक फिल्टर दिया जाता है, साइड में इंजन ऑयल फिल्टर दिया जाता है, 35 एम्पियर का अल्टरनेटर दिया जाता है। इसमें हमें हाइड्रोलिक और पावर स्टीयरिंग के लिए टेंडम पंप मिल जाता है। डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग के साथ में यह ट्रैक्टर आता है। इसमें हमें ऊपर चढ़ने के लिए नीचे पैरदान और मडघाट के ऊपर एक हैंडल दिया जाता है जिससे इसके ऊपर आसानी से बैठा जा सकता है। यहाँ पर पीटीओ गियर मिल जाता है। यहाँ से हम लिफ्ट की स्पीड को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ ब्रेक लॉक दिया जाता है। इसी के साथ में हमें एडजस्टेबल सीट दी जाती है। साठ लीटर का डीजल टैंक मिल जाता है। ऊपर स्टीयरिंग में हमें स्कॉट का लोगो मिल जाता है। इसमें हमें 2500 आरपीएम के साथ में डिजिटल मीटर देखने को मिलता है। अगर इसके ऊपर बैठकर देखा जाए तो हमें कुछ इस तरह का व्यू देखने को मिलता है। स्टीयरिंग में हमें एक स्टीयरिंग नॉब दी जाती है जिससे स्टीयरिंग घुमाने में काफ़ी आसानी रहेगी। यहाँ पर हमें इंडिकेटर के लिए दो स्विच मिल जाते हैं, इन्हीं के ऊपर हैंड रेस्ट दी जाती है।
यहाँ पे अपनी चाबी लगेगी, इसी के नीचे से ट्रैक्टर का इंजन बंद होगा। दूसरी साइड में हमें एक हॉर्न के लिए और एक अपर डीपर के लिए स्विच मिल जाता है। इसी के नीचे बारह वोल्ट का इलेक्ट्रिक पॉइंट मिल जाता है, जहां से हम अपना मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। इसमें हमें आठ फॉरवर्ड और दो रिवर्स मिल जाते हैं। दूसरी साइड में हमें लो और हाई वाला गियर मिल जाता है। काफ़ी बड़े मडघाट दिए जाते हैं कंपनी के द्वारा। यहाँ पर पोजीशन और ड्राफ्ट वाले लीवर दिए जाते हैं। इन्हीं के साथ में हमें ट्रॉली खाली करने के लिए एक लीवर अलग से भी मिल जाता है। अगर इसके ब्रेक की बात की जाए तो हमें इसमें oil immersed multi disc brake मिल जाते हैं। साथ में हमें डबल क्लच दिया जाता है कंपनी के द्वारा। अगर इसके पीछे साइड की बात की जाए तो हमें यहाँ पर एक रिफ्लेक्टर मिल जाता है। मडघाट में ही टूल बॉक्स मिल जाता है। इसमें हमें डबल डिस्ट्रीब्यूटर दिए जाते हैं। मडघाट के ऊपर हमें प्लव लैंप दिया जाता है। इसी के साथ में हमें एक छोटा लाइट दिया जाता है जो कि नंबर प्लेट के लिए होता है। दूसरी साइड में हमें पाँच साल की वारंटी पाँच हज़ार घंटों के लिए दी गई है। अठारह सौ के जी की लिफ्ट कैपेसिटी दी गई है इसकी। साथ में हमें 540 फॉरवर्ड और रिवर्स पीटीओ दिया जाता है। अगर इसके टायर साइज की बात की जाए तो हमें इसमें सात पचास सोलह के टायर मिलते हैं और पीछे हमें चौदह नौ अट्ठाईस के टायर दिए जाते हैं। आप चाहो तो इसे इसे आप सोलह नौ अट्ठाईस के टायरों में भी ले सकते हो। इसमें हमें चौबीस सौ पंद्रह के जी का वजन मिल जाता है। अठारह सौ नब्बे एम एम की चौड़ाई दी जाती है। चार सौ तीस एम एम की ज़मीन से ट्रैक्टर की ऊंचाई मिल जाती है। और हमने यह Powertech Euro 55 का review किया था। आपको हमारी वीडियो पसंद आए इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।